Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. Idli तो कई टाइप से बनती है, कोई सूजी से बनाता है तो कोई चावल से दाल से बनाता है, लेकिन आज मैं आपको ऐसी idli की रेसिपी बताऊंगी जो शायद ही आपने सुनी होगी। तो ये नई idli बनाने के लिए वीडियो को शुरू करते हैं। फिर चले, सबसे पहले एक कढ़ाई ले लेना है, उसको चढ़ा लेना है गैस पे। उसके बाद डालेंगे तेल। तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो फिर मैंने डाला उसमें हरी मिर्ची, छोटे छोटे पीस में काट लिया है, और एक डालेंगे मीडियम साइज का प्याज। प्याज को भी मैंने पतला पतला शेप में काटा है। तभी एक से दो मिनट के लिए प्याज को भून लेना है। प्याज थोड़ा सॉफ्ट हो जाए तो हम इसमें डालेंगे बीन्स। बीन्स को भी मैंने धो के काट लिया है, इसे भी एकदम छोटे छोटे बारीक पीस में काट लेना है और इसको भी डाल के। और इधर मैंने ले लिया है कैप्सिकम। कैप्सिकम को आधा मैंने डाला है, पूरा नहीं डाला है। उसके बाद मैंने लिया गाजर। गाजर को भी आधा छोटा छोटे पीसेस में काट के डाल देना है। और फिर मैंने लिया है पत्ता गोभी, कैबेज, उसे भी आधा से ही कम मैंने यूज़ किया है, उसे भी धो के और बारीक पीस में काट देना है। उसके बाद मैंने डाला टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और अब मैंने लिया है बची हुई idli, जो हम idli बनाते हैं बच जाती है अगर मान लो हमारे घर में, तो इस टाइप से आप ये idli बना सकते हो। तो ये idli मेरे पास बची हुई थी, उसको मैंने एक idli में चार टुकड़े कर लिए हैं और अब हमें डाल देना है इसको कढ़ाई में। उसके बाद मैंने डाला इसमें सोया सॉस, ये मैंने डाला chilli sauce, green chilli sauce डाला है मैंने, और अब डालना है टोमेटो सॉस। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ये सब चीज़ें डाल सकते हो, बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। इन सबको डाल के अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेना है। आप चाहो तो इसमें विनेगर भी डाल सकते हो, लेकिन अभी सॉस डाल दिया है तो ये थोड़ा सा खट्टापन आ ही जाएगा। अब मैंने डाला है हरी प्याज। हरी प्याज को छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेना है। उसकी पत्तियां लेना है हमें, प्याज को नहीं लेना है, उसे भी काट के इसको हम डाल देंगे कढ़ाई में। और अभी एक से दो मिनट के लिए चला लेना है, उसे फिर हम सर्व करेंगे। तभी तैयार है हमारा चाइनीज़ idli, जो कि फटाफट से बन जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और खाने में भी टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। ऊपर से थोड़ा सा प्याज डाल के उसे डेकोरेट कर देना है। तो इसी तरीके से आप घर में बची हुई idli को आराम से सब्जियां डाल के और चाइनीज़ फ्लेवर दे सकते हो। इस तरीके से आप रोटी को भी छोटे छोटे पीसेस में काट के रोटी भी ऐसे फ्राई कर सकते हो, वो भी अच्छा लगता है टेस्ट में। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा ये चाइनीज़ idli का रेसिपी, प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे आने वाले नए वीडियो के लिए, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना। हो सकता है किसी के पास idli बची हो या रोटी बची हो तो इस टाइप से वो चाइनीज़ idli या चाइनीज़ रोटी बना सके। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं मेरे कोई आने वाली नई वीडियो के साथ। तब तक idli इंजॉय कीजिए, बनाइए, खाइए और दूसरों को भी खिलाइए। Bye bye.